नमस्कार anganbadi बहनों, आप सभी anganbadi बहनों का हमारे आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं कि पोषण ट्रैकर ऐप के अंदर आपने किसी भी लाभार्थी का एंट्री यानी कि गलत एंट्री आपने पोषण ट्रैकर ऐप में कर दिया हो या फिर बाय the way किसी कारणवश आपने उस लाभार्थी का एंट्री डबल कर दिया हो, तो उन सभी लाभार्थियों को पोषण ट्रैकर ऐप से किस प्रकार से हटाएंगे, तो आज मैं आपको चार पांच स्टेप बताने वाला हूं, जिससे कि आप पोषण ट्रैकर ऐप से लाभार्थियों की एंट्री हटा सकते हैं। और उससे पहले आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को नीचे लाल कलर वाले सब्सक्राइब बटन को दबा के बेल आइकन के नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सिलेक्ट कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन में हम लोग ने सभी लाभार्थियों का एंट्री कर रखा है, जितने भी मॉड्यूल आप लोग देख रहे हैं वो बच्चों के मॉड्यूल हो या फिर गर्भवती महिला हो या फिर स्तनपान कराने वाली महिला हो, उन सभी मॉड्यूल में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ किस प्रकार से आप लोग उनका जो एंट्री है उसको पोषण ट्रैकर ऐप से हटा सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा, जो तरीके बता रहा हूँ उससे आप लोग इस पोषण ट्रैकर ऐप से लाभार्थियों की एंट्री हटा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम गर्भवती महिला का जो कैटेगरी है उसको ओपन करेंगे। तो जैसे कि नया नया जो अपडेट आ रहा है यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि लाभार्थियों का आधार वेरिफिकेशन भी करना ज़रूरी है और जिनका आधार वेरिफिकेशन नहीं होगा उनका किस प्रकार से यहाँ से हटाएंगे। तो जैसे देखिए जो लाभार्थी का आधार वेरिफिकेशन हो चुका है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद प्रोफाइल अपडेट में जाके हम लोग पहले क्या करते थे कि जो भी लाभार्थी है उसका यहाँ से डिटेल हटा के सभी जो डिटेल्स उसको हटा के हम लोग यहाँ से नए लाभार्थी का एंट्री कर देते थे, तो वो पुराना वाला लाभार्थी यहाँ से हट जा रहा था। लेकिन जिसका भी आधार वेरीफाई हो हो चुका होगा तो उसको यहाँ से आप लोग नहीं हटा सकते हैं। उसको हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहे हैं क्या लाभार्थी की मृत्यु हो गई है। अगर आप लोग वाकई में किसी लाभार्थी को हटाना चाहते हैं अपने पोषण ट्रैकर ऐप से, यहाँ से आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करके यहाँ पे जैसे ही सिलेक्ट करके सबमिट करेंगे तो ये आपसे पूछेगा क्या आप वाकई लाभार्थी को मृत घोषित करना चाहते हैं। अगर किसी कंडीशन में उस लाभार्थी को हटाना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन भी आप सिलेक्ट करके यहाँ से हटा सकते हैं। उसके बाद अगर किसी लाभार्थी का आधार कार्ड वेरीफाई नहीं हुआ होगा तो आपको क्या करना है, जैसे कि थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद प्रोफाइल अपडेट में जाएंगे और प्रोफाइल अपडेट में जाकर यहाँ पे जिस लाभार्थी का हमको डिटेल्स हटाना है वो सभी लाभार्थी का डिटेल्स यहाँ से आधार कार्ड, नाम, सारे डिटेल्स को हम लोग यहाँ से उसको हटा देंगे। और जो नया वाला लाभार्थी है गर्भवती महिला, उसकी डिटेल्स यहाँ पे भर के सबमिट करेंगे तो जो आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया होगा उसके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डालने के बाद इस लाभार्थी का डिटेल्स हटकर नए वाले लाभार्थी का डिटेल्स एंटर हो जाएगा। तीसरा तरीका बताने वाला हूँ, जैसे कि चाहे उसका आधार वेरीफाई हुआ हो या नहीं हुआ उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाएंगे और थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाने के बाद माइग्रेट प्रोफाइल का ऑप्शन पे जाएंगे और ये जो आप लोग कंडीशन देख रहे हैं, अगर किसी कंडीशन में इसकी गर्भपात हो जाती है या बच्चा मृत जन्म मृत पैदा होता है, मरा हुआ पैदा होता है, तो उस कंडीशन में आपको ये वाली कंडीशन अप्लाई करनी है। और आपको अगर किसी भी कारणवश इसमें से उस लाभार्थी का डिटेल्स हटाना है तो आप लोग यहाँ से ये गर्भपात वाला जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ये जो माइग्रेट प्रोफाइल का ऑप्शन देख रहे हैं इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ भी पूछेगा आपसे कि क्या वाकई इस लाभार्थी को, लाभार्थी की स्थिति को निष्क्रिय में बदलना चाहते हैं, तो आप उस लाभार्थी का एंट्री हटाना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से ये जो माइग्रेट प्रोफाइल के ऑप्शन से आप लोग यहाँ से हटा सकते हैं। उसके बाद हम लोग चलते हैं जो स्तनपान कराने वाली महिला है उसमें हम लोग किस प्रकार से हटाएंगे। तो स्तनपान कराने वाली महिला में जो कैटेगरी दिया गया है उसमें प्रोफाइल अपडेट में जाएंगे। प्रोफाइल अपडेट में जाने के बाद यहाँ से अगर लाभार्थी का आधार वेरीफाई हो हो चुका होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो लाभार्थी का ऑप्शन दिखा रहा है कि क्या लाभार्थी की मृत्यु हो गई है, अगर हटाना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप उसको हटा सकते हैं। नहीं तो एक और ऑप्शन है, आप सभी को मैं एक और तरीका बताने वाला हूँ जिसमें कि जो स्तनपान कराने वाली महिला है उस महिला को आप पोषण ट्रैकर ऐप से हटा सकते हैं। जैसे कि जो जैसे कि जो लाभार्थी है उसके साइड में जो थ्री डॉट का ऑप्शन देख रहे हैं उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद प्रोफाइल अपडेट करे पे जाएंगे। प्रोफाइल अपडेट के पर जाने के बाद यहाँ पे जो बच्चे की डिलीवरी की तारीख आप लोग देख रहे हैं, अगर हम लोग इस डिलीवरी तारीख को ज़्यादा कर देते हैं, यानी कि जैसे कि आप सभी को मालूम है कि स्तनपान कराने वाली महिला है, वो महिला के बच्चे जब तक छः महीने तक छः महीने के नहीं हो जाते हैं तब तक इस स्तनपान कराने वाले कराने वाली महिला की कैटेगरी आपको इस स्तनपान कराने वाली में दिखाई देगी। अगर वो बच्चा छः महीने का हो जाता है, वो बच्चा छः महीने से लेकर तीन साल वाले कैटेगरी में चला जाता है, तो यहाँ से स्तनपान कराने वाली महिला के भी कैटेगरी हट जाती है। अगर किसी कारणवश आपको पहले ही उस स्तनपान कराने वाली महिला को हटाना है, यानी गलत एंट्री हो चुका है तो उसको हटाना है। जैसे कि यहाँ पे जो डिलीवरी की तारीख दी गई है, यहाँ पे दिया गया है उनतीस आठ दो हज़ार इक्कीस, तो आपको क्या करना है कि छः मंथ जोड़ लेना है, छः मंथ पहले का डिलीवरी की तारीख डाल देना है।
जैसे कि आज का डेट से लेके छः महीने पहले के डेट तक आपको डाल देना है, जिससे कि छः मंथ पूरा हो जाए और यहाँ से सबमिट करेंगे तो वो लाभार्थी आपके स्तनपान कराने वाली कैटेगरी से निकल जाएगी। तो इस तरीके से पोषण ट्रैकर ऐप से ये लाभार्थी का एंट्री यहाँ से हट जाएगा। उसके बाद जो जीरो से छः माह के बच्चे हैं और छः माह से तीन साल के जो बच्चे हैं और जो तीन से लेकर छः साल के बच्चे हैं, इसमें आपको क्या करना है, अगर मान लीजिए किसी कारणवश बच्चे की गलत एंट्री हो चुकी है जीरो से सिक्स माह में, तो आपको यहाँ पे फिर से थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाना है। थ्री डॉट के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करे पे जाना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो लाभार्थी का डिटेल्स हटाना है वो सभी डिटेल्स को आपको पहले यहाँ से हटाना होगा। आ, सभी जो भी डिटेल्स है उस पुराने वाले लाभार्थी का यहाँ से हटाकर और नए वाले लाभार्थी का नाम, जन्म तिथि, मेल फीमेल, पिता का नाम, माता का नाम, सभी डिटेल्स नए वाले बच्चे का डालकर यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन जो देख रहे हैं, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी के मोबाइल पे ओटीपी जाएगा जिस लाभार्थी का आप नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। और सभी लाभार्थियों में ये वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, क्या लाभार्थी की मृत्यु हो गई है, तो सभी मॉड्यूल में आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिससे कि आप इस कंडीशन में भी उस लाभार्थी की एंट्री को यहाँ से आप लोग हटा सकते हैं। छः माह से लेकर तीन साल के जो बच्चे हैं या फिर तीन साल से लेकर छः साल के जो बच्चे हैं, अभी भी कई सेविकाएं ये बोलती हैं कि जो छः माह से बच्चे का उम्र ज़्यादा हो जाएगा तो क्या उसका एंट्री इसमें करना होगा। तो जी नहीं, मैं आपको बता देता हूँ कि छः माह तक, छः माह का जो बच्चा होगा, छः माह जैसे ही उसका पूरा होगा वो बच्चा छः माह से लेकर तीन साल वाले कैटेगरी में ऑटोमेटिक ही चला जाएगा। और छः माह से तीन साल वाले जो बच्चे कैटेगरी है, यानी इस बच्चे का जो तीन साल जब पूरा होगा तो वो तीन साल से छः साल वाले कैटेगरी में ऑटोमेटिक ही वापस आ जाएगा। और जो तीन से लेकर छः साल के जो कैटेगरी है, अगर बच्चा छः साल का हो जाता है, जब बच्चे का छः वर्ष पूरा हो जाएगा, यहाँ से वो बच्चा हट जाएगा। आपको इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपने इस इस वाले कैटेगरी में गलत एंट्री कर दिया है तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्रोफाइल अपडेट में जाकर उस बच्चे का एंट्री हटाकर और नए वाले बच्चे का एंट्री कर देना है। तो आप लोग ऐसा करेंगे तो उस बच्चे का एंट्री हट जाएगा, जिससे कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में नए एंट्री कर सकते हैं। और जो बच्चों का डिलीट करने का जो ऑप्शन है इस पोषण ट्रैकर ऐप में ऐड नहीं किया गया है, इसलिए आप लोग ये जो तरीका मैंने आपको चार पांच तरीके बताए, इस तरीके से आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप से गलत लाभार्थी या किसी भी कारणवश एंट्री गलत कर दिए हैं, उनका एंट्री इस प्रकार से आप लोग हटा सकते हैं।
तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।